ये वीडियो स्पेशली ऐसे स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने इस साल नीट का एग्ज़ाम दिया था और उनके मार्क्स 400 से कम आ रहे हैं। तो हम कोशिश करेंगे कि इस वीडियो को देखने के बाद आपकी सारी कन्फ्यूजन दूर हो जाए कि आपको कोई कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा, और यदि आपको मिलने के चांस बहुत कम है तो आपको टाइम वेस्ट ना करके नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर देना चाहिए। तो कट ऑफ के बारे में जानने से पहले हम ये जान लेते हैं कि इस साल कितने बच्चों ने एग्जाम दिया था, क्योंकि इससे भी कट ऑफ पर इफेक्ट पड़ता है। तो हम पहले बात करते हैं 2018 की। 2018 में 13.26 लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें से 92.71 परसेंट बच्चे एग्जाम में अपीयर हुए थे। इसके बाद 19 में 15.9 लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें से 92.85 परसेंट बच्चे ही एग्जाम में अपीयर हुए थे। ट्वेंटी में 15.97 लाख बच्चों ने नीट के लिए रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें से 85 से 90 परसेंट बच्चे एग्जाम में अपीयर हुए थे। और 21 में 15.44 लाख बच्चों ने रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें से केवल 93 परसेंट बच्चे ही एग्जाम में अपीयर हुए थे। अब बात करते हैं इस साल की, यानी कि 22 की। तो इस साल 18.72 लाख बच्चों ने नीट के लिए रजिस्ट्रेशन किया था, जिसमें से 95 परसेंट बच्चे एग्जाम में अपीयर हुए हैं। तो आपने देखा है कि पिछले पाँच सालों में सबसे ज़्यादा बच्चे इस साल नीट के एग्जाम में अपीयर हुए हैं और उनकी संख्या भी काफ़ी ज़्यादा है। तो इससे भी आपकी कट ऑफ पर इफेक्ट पड़ने वाला है। और देखिए, जो आपकी कट ऑफ होती है वो दो फैक्टर्स पर डिपेंड करती है। नंबर वन, टॉपर के मार्क्स, यानी कि जो टॉपर है उसके मार्क्स कितने हैं, एंड नंबर टू, पेपर का लेवल, यानी कि जो आपका पेपर है उसका लेवल कैसा था, ईजी, मीडियम या फिर हार्ड। तो इन दो फैक्टर्स पर आपकी कट ऑफ डिपेंड करती है। और देखिए, इस बार का जो आपका पेपर का लेवल था उसे हम इजी नहीं कहेंगे, क्योंकि आपकी केमिस्ट्री और बायोलॉजी थोड़ी लेंदी थी, इसलिए आपकी कट ऑफ लास्ट ईयर से कुछ कम रहने वाली है। अब हम कैटेगरी वाइज बात कर लेते हैं कि यदि आपके नीट में 400 नंबर से कम है तो आपको इस साल क्या मिल सकता है। तो यहाँ पे हम पहले बात कर रहे हैं जनरल कैटेगरी की। देखिए, यहाँ पे हम आपको क्लियर बता देते हैं कि यदि आपके 400 नंबर से कम है और आपके पास कोई भी स्पेशल कैटेगरी कोटा नहीं है तो आपको 400 नंबर से कम पे कोई भी गवर्नमेंट MBBS कॉलेज इस साल नहीं मिलने वाला, लेकिन आपको लास्ट मॉप राउंड में BAMS या फिर BHMS मिल सकता है। तो यदि आप इस साल प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं तो आप NEET 23 की तैयारी स्टार्ट कर सकते हैं। और देखिए, इसके अलावा यदि आपको कोई कन्फ्यूजन रहती है या कोई डाउट रहता है, या फिर आप किसी गवर्नमेंट या फिर प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस या फिर उसकी कट ऑफ के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine four seven three seven three five nine four two, तो यहाँ पे हमें आप मैसेज कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर ओबीसी कैटेगरी की। देखिए, ओबीसी कैटेगरी और जनरल कैटेगरी की कट ऑफ में ज़्यादा डिफरेंस नहीं रहता है, इसलिए आपको भी इस साल गवर्नमेंट MBBS कॉलेज नहीं मिलने वाला है, लेकिन आपको लास्ट मॉपअप राउंड में BAMS या फिर BHMS मिल सकता है, तो आप उसके लिए ट्राई कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है कि आपके मार्क्स से ज़्यादा मार्क्स वाले स्टूडेंट BAMS या फिर BHMS लेते हैं या फिर उसे छोड़ देते हैं। आ, तो इसलिए यदि आपका भी टारगेट ओनली MBBS है और आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं तो आप NEET 23 के लिए अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं। और कोई भी क्वेश्चन पूछने के लिए आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर S C S T category के बारे में। देखिए, यदि आपके मार्क्स 380 प्लस हैं तो आपको गवर्नमेंट MBBS कॉलेज मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको थोड़ा वेट करना होगा, क्योंकि आपको फर्स्ट या फिर सेकंड काउंसलिंग में गवर्नमेंट MBBS कॉलेज नहीं मिलेगा।
आपको आगे की काउंसलिंग में गवर्नमेंट MBBS कॉलेज मिल सकता है। पर यदि आपके मार्क्स 350 से ऊपर है, यानी कि 350 प्लस है, तो आपको गवर्नमेंट BAMS या फिर BHMS कॉलेज इस साल मिल सकता है। आ, तो यहाँ पे हमने बात की है category wise expected cut off के बारे में। तो होपफुली आपको ये सब कुछ क्लियर हो गया होगा। यदि कोई कन्फ्यूजन रहती है, कोई डाउट रहता है या क्वेश्चन रहता है तो आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। और देखिए, इसके अलावा यदि आपके मार्क्स बहुत कम हैं और आप अपना साल ख़राब नहीं करना चाहते हैं तो हम आपको गाइड भी कर सकते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। तो उसके लिए आप हमें व्हाट्सएप मैसेज कर सकते हैं। हमने अपना व्हाट्सएप नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहाँ से हमें आप मैसेज कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही था। Thank you very much.